हेलो गाइज, वेलकम टू ईशा एक्स्प्लेइन मूवी की शिर्वात एक रेस्टोंट में होती है यहाँ एक सिंगल मदर नीना हैरिसन को दिखाया जाता है जो अपने एक लोते वेटे डोरियन के साथ ब्रेकफास्ट कर रही थी फिर नीना अपना एक पुराना कैमरा निकालती है यह बिलकुल आम कैमरे जैसा लग रहा था वो डोरियन की वीडियो शूट करने लगती है क्योंकि आज डोरियन का फर्स डे ओफ कॉलिज था और जब डोरियन अपनी मॉम से बाते करने में बिजी था तो वो अंजाने में कैचप अपनी शर्ट पर गिरा लिता है और इसलिए वो अपनी मॉम को दोबारा वीडियो बनाने के लिए कह देता है बट शोकिंगली जब वो अपना कैमरे का रिवाइन बटन दबाती है तब ही उसके आसपास की सारी चीज़े पहले जैसी हो जाती है मतलब वो टाइम में पीछे आ गई थी नीना को तो कुछ समझ नहीं आ रहा था और अब जैसा पिछली बार हुआ था सब वैसा ही होने लगता है और इस बार वो डॉरियन को कैचप लेने से मना कर देती है वो तो डॉरियन से उसकी शर्ट पर लगे दाग के बारे में पूछती है पर ऐस यूजूल डॉरियन को तो कुछ भी याद नहीं था अब नीना को तो कहीं ना कहीं लग रहा था कि उसने देजावू एक्सपीरियन्स किया है नैक सीन में वो दोनों डॉरियन के न्यू स्कूल जा रहे थे और जब डॉरियन ड्राइव कर रहा था तो वो वही कैमरा लेकर रिकॉर्डिंग शुरू कर देता है अब रिकॉर्डिंग के चक्कर में वो अपनी स्पीड लिमिट भी पार कर देता है बट अनफोर्चुनेटली एक पूलिस कार उनका पीछा करने लगती है नीना अपने बेटे को रुकने के लिए कहती है कार रुकते ही सबसे पहले ओफिसर वहां आता है उसका नाम लास्की था वो पहले तो उने बलैक हुने के लिए ताने मारता है और चान बिर करने लगता है कि कहीं उनके पास कोई गंतों नहीं ये तो साफ दिख रहा था कि डोरियन ओफिसर के रेसिस्ट बिहेवियर से घुस्से में था वो उसे उल्टा जवाब देना चाहता था पर उसकी मॉम डोरियन को शान्त करती है वो ओफिसर अब भी उनकी बेज़ती करे जा रहा था तब ही वो नोटिस करता है कि कैमरे में अब भी रिकोर्डिंग हो रही थी और इसी धक्का मुक्की में नीना से कैमरे का रिवाइंड बटन दब जाता है और उसके ऐसा करते ही टाइम रिवाइंड होनी लगता है और वे दोनों पांच मिनट वक्त में पीछे आ जाते हैं जब ओफिसर ने उन्हें नहीं पकड़ा था और इस बार नीना बहुत ठकी हुई महसूस कर रही थी इसका मतलब टाइम में पीछे आने से उसके भी अनर्जिक खतम हो रही थी अपनी मॉम की हालत देखकर डोरियन परिशान हो जाता है और वो उसी जगा अपनी कार रोक देता है जहाँ पिछली बार पुलिस ने उन्हें पकड़ा था जब डोरियन अपनी मॉम को शान्त करने की कोशिश कर रहा था तो वहाँ ओफिसर लासकी फिर से आ जाता है हालाकि अब डोरियन ने कुछ गलत नहीं किया था फिर भी लासकी किसी न किसी बहाने से उन्हें तंग कर रहा था लासकी बताता है कि कार का छोटा सा पार्ट रोड पर टच हो रहा है और ये कानून के खिलाफ है ये सुनने के बार डोरियन घुसा हो जाता है कि उसकी मॉम को मदद की जरूरत है और उनके पास चिंता करने के लिए और भी चीज़े हैं पर लास्की उन्हें ऐसे कैसे जाने देता वो उन्हें सदा देना चाहता था पर जब डॉरियन उसकी बाते नहीं मानता तो लास्की भी अपनी गन निकाल कर डॉरियन पर तान देता है वही नीना जिसके पास अभी भी कैमरा था वो रिवाइन बटन प्रेस कर देती है वो रिवाइन बटन प्रेस करके इस मुसीबस से तो बच जाती है और इस बार नीना टाइम में बहुत पीछे आ जाती है जब वो और डॉरियन रेस्टोंट में बैठे थे और यहाँ पता चलता है कि लास्की भी उसी रेस्टोंट में मौजूद था और मूवी के शुरुआस से ही लास्की ने उन दोनों को टारगेट करना शुरू कर दिया था और वो ऐसे शायद अपने रेसिस्ट बिहेवियर के कारण कर रहा था नीना को तो महसूस हो गया था कि वे खत्रे में है तो वो जल्दी से डोरियन को लेकर वहाँ से चली जाती है और इस बार वो गाड़ी चलाती है वो लंबे रास्ते से जा रही थी कि अब तो वे लास्की से बच जाएंगे डोरियन भी अपनी मौम के बरताव को देखकर शोक्ड हो जाता है पर नीना उसे दिलासा देती है कि सब ठीक है विकार में सोंग प्ले कर देते हैं अब नीना को भी थोड़ा अच्छा मैसूस हो रहा था डोरियन भी स्कूल नहीं जाता और अब वे पूर दिन साथ में वक्त बिताने वाले थे इसके बाद वे मोटेल में जाते हैं वहीं टीवी पर लोटरी शो आ रहा था जिसे देखकर नीना को एक आइडिया आता है पहले तो वो चुपके से लोटरी नमबर रिकॉर्ड कर लेती है फिर वे बाते करते हैं कि लोटरी कितनी बेफ़सूल है पर डोरियन को तो प्री डेस्टिनेशन पर यकीन था और इसी बीच नीना रिवाइन बटन दबा देती है और दोबारा उसी वक्त में पहुँच जाती है जब लोटरी नमबर बताया जाना था और वो सेम उसी नमबर को बोलती है डोरियन ये सुनकर काफी शौक था और वो उससे प्रॉमिस करती है कि अगली लोटरी वो जरूर जीतेगी यहाँ नीना को तो लगता है कि वे अब खत्रे से बाहर है पर अचानक दर्वाजे पर कोई दस्तक देता है और जब डोरियन दर्वाजा खोलता है तो नीना का सबसे बड़ा डर अब सच हो गया था यहाँ लास्की उनका फिर से पीछा करते हुए मोटल में पहुँच गया था और इस बार वो बताता है कि उसे नौइस कमप्लेंड कॉल आया है अजीब बात ये थी कि उसका मानना था कि नीना और डोरियन एक कपल है वो उन्हें उनकी आइडेंटिटीज दिखाने के लिए फूर्स करता है और यहाँ फिर से डोरियन घुसा हो जाता है क्योंकि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया था वो बस लास्की को वहां से भगाना चाहता था और तभी लास्की नीना के हाथ में कैमरा देखता है लास्की फिर से कैमरा लेने की कोशिश करने लगता है और डो लास्की तो उसे शूट करने वाला था और तब ही नीना रिवाइन बटन प्रेस कर देती है और वापस टाइम में काफी पीछे आ जाती है और इस बार उसे रिलाइस हो जाता है कि वे कहीं भी छिपने की कोशिश करें पर लास्की उन्हें कैसे भी करके ढून निकालेगा ऐसे लग रहा था कि मानो इस रेसिस्ट कॉप से मिलना ही उनकी किस्मत में लिखा है और इस बार नीना कुछ अलग करने का डिसाइड करती है वो अपनी टेबल से उटकर लास्की के पास जाती है वो लास्की का यकीन जीतना चाहती थी पहले तो वो खुद को इंटरड्यूस करत बट वो अभी भी उसे अच्छे से नहीं जानता था तो उसका ट्रस्ट जीतने के लिए नीना उसे बताती है कि उसका लड़का उसकी दुनिया है और वो आज पहली बार कॉलिज जाने वाला है और फिर नीना अपनी फैमली के बारे में बताती है ओफिसर भी इमोशनल होकर नीना को बताता है कि उसकी वाइफ कुछ सालों पहले गुजर चुकी है और जब से उसकी जिन्दगी काफे मुश्किल हो गई है ये सब बताने के बाद लास की नीना का थैंक्स करता है और वहाँ से चला जाता है बट नीना के जाने से पहले नीना देखती है कि लास की उसक रेजिस्ट्रेशन पेपर दिखाने के लिए कहता है ये सुनते ही नीना बहुत घुसा हो जाती है और उस पर चिलाना शुरू कर देती है कि उसे कोई पेपर दिखाने की जरूरत नहीं है डॉरियन अपनी मदर को शांत करने की कोशिश कर रहा था पर नीना तो किसी की नहीं कोई चारा ना वचने पर वो कार के अंदर अपना फोन लेने जाता है जिसमें उसने रेजिस्ट्रेशन पेपर्स की पिक्चर क्लिक की थी और जैसे ही वो अपना फोन लेकर आता है तो लास्की को लगता है कि वो कुछ और लेकर आया है और गलत फैमी के चलते वो उसे शू ताया जाता है जहां उसे डोरियन की बोडी पहचानने के लिए बुलाया जाता है। जहां वो और डॉरियन बैट कर खाना खा रहे थे नीना अपने बेटे को जिन्दा देख कर बहुत खुश होती है और उसे गले लगा लेती है और अब सब कुछ जानने के बाद वो लास्की के वहाँ आने से पहले डॉरियन को लेकर वहाँ से जाने लगती है बाहर जाते फिर से लास्की से टकराते हैं पर वो सिंपली उनके लिए दर्वाजा खोलता है इसके बाद नीना एक पांसी के खाली घर में चली जाती है और फाइनली डॉरियन को सब कुछ सच बता देती है कि इस कैमरे में मैजिकल पावर्स है जिसकी मदद सेवे टाइम में पीछे जा सकते हैं वो डॉरियन को लास्की के बारे में भी बताती है कि कैसे वो हर जगा उन्हें फोलो कर रहा है फिर वो डॉरियन से इस लूप को खतम करने के लिए मदद मांगती है यहां डॉरियन को भी यकीन था कि उसकी मौम जूट नहीं बोल रही है तो वो कोई आइडिया और यहां नीना डॉरियन को बताती है कि कैसे उसके बड़े भाई को पुलिस ने शूट कर दिया था और इस इंसिडन्ट के बाद वो सद्वे में चली गई थी जलदी उसका बड़ा भाई नीयल वहां आ जाता है जो अभी भी यहां रहता था बट नीना और नीयल आपस में बातें नहीं कर रहे थे और पता चलता है कि वो अभी भी नीयल से घुसा थी क्योंकि वो उनके फादर के फ्यून्जरल में नहीं आया था यहां अपनी बहन की इतनी बुरी हालत देखकर नीयल उन मा बेटे को घर के अंदर ले जाता है जहां नीना अपने भाई को उसके सा रही है बट सप्राइजिंगली नीयल उसकी हर एक बात पर पूरा यकीन करता है और यहां पता चलता है कि असल में ये कैमरा उनके फादर का था जो उन्होंने मरने से पहले नीना को दे दिया था यहां तक कि नीयल बताता है कि उनके फादर हमेशा इस तरह के मैजिक की कहान और उस रात वे तीनों कोई प्लैन बनाने ही लगते हैं जिससे वे लास्की को रोख सके नियल तब ही सजेस्ट करता है कि उन्हें डोरियन के कॉलिज जाना चाहिए क्योंकि यही अकेली ऐसी जगा थी जहां लोग उनकी मदद कर सकते थे और पता चलता है कि डोरियन ने ओल ब इसलिए नियल एक शोटकट रूट बताता है जिससे वे किसी की भी नजरों में आए बिना कोलिज तक पहुँच जाएंगे उसके पास एक पर्सनल ब्लूप्रिंट था जो इन कुछ सालों में उसने खुद बनाया था अगले सीन में नियल उन्हें एक अंडरग्राउंड ट करते हैं अब कुछ ही देर बाद वे टनल से बाहर आ जाते हैं यहां से कॉलिज बिलकुल पास ही था डॉरियन तो सारे स्टूडन्स को देख कर बहुत खुश होता है उसे तो सबर नहीं हो रहा था कि वो दूसरों से इंट्रेक्ट करें फिर वे तीनों कोलिज के एंट्रेस की तरफ जाने लगते हैं बर तभी अचानक से वहां लास किया जाता है कि वे टनल में क्या कर रहे थे नीना डर के मारे डोरियन को लेकर वहां से जाने लगती हैं पर लास की तो अपने गन निकाल कर उन पर तान देता है यह देखकर नियल ओफिसर के सामने आ जाता है और उ ओफिसर्स की रिकॉर्डिंग करने लगती है। डोरियन तो नीना को रिवाइन बटन दबाने के लिए कहता है। पर इस बार वो ऐसा नहीं करती। इसके बजाए वो कैमरे को लॉक कर देती है। और अब वापस जाने का कोई रास्ता नहीं था। उसकी हिम्मत देखकर नीना बोलना शुरू करती है। वो लास्ता की को ताना मारती है कि सिर्फ़ उनके सकिन कलर के चलते उन्हें हैरेस किया जा रहा है। यहां तकि वो उसे एक कलपरिट ऑफिसर भी कहती है। जिसे सिर्फ खुद की ही परवा है। आप पसारे ऑफिसर्स को रिलाइस हो जाता ह कि वे अब कुछ नहीं कर सकते तो वे पीछे हट जाते हैं पर लास्की तो अपनी जिद नहीं छोड़ रहा था वो तो अब भी वही तना खड़ा था उसने तो अपनी गन तयार भी की हुई थी वो बस नीना को कैसे भी करके सबक सिखाना चाहता था पर वो जब चारो और अपनी नज़र दोडाता है तो सब उसे रिकॉर्ड कर रहे थे इसलिए वो डर के मारे अपनी गन नीचे कर लेता है और जब वो वहां से जा रहा था तो नीना उसे एक लूजर कहकर बुलाती है और अब फाइनली नीयल और कुछ स्टूडेंट्स की मदद से नीना इस लूप को खतम कर देती है अब सीन कट होकर कुछ सालों बाद का दिखाया जाता है जहां डोरियन अब एक फादर बन चुका है और उसकी लाइफ बिलकुल अच्छी चल रही थी वो अपनी डॉर्टर के साथ खेल रहा था और नीना उसी सेम कैमरे से ये हैपी मुवमेंट रिकॉर्ड कर रही थी और तब ही वो छोटी लड़की कैमरा लेकर उसे गिरा देती है जिससे कैमरे के टुकडे टुकडे हो जाते है नीना के तो होश उड़ गए थे तो वो जल्दी से सारे टुकडे समेटने लगती है एक डिवाइस होने के बावजूद भी वो उसके साथ हमेशा था उसे तो इस कैमरे की आदस्सी हो गई थी यहाँ जब वो टुकडे समेट रही थी तो डोर्यान उसकी मदद करता है और अपनी मौम को मूव ओन करने के लिए कहता है वो नीना से कहता है कि वे बिना इस डिवाइस पर डिपेंड रहे अब रियल मेमरीस बनाएंगे यह मूवी यही एंड हो जाती है जहां नीना अब अपनी जिन्दगी का एक नया सफ़त तै करती है और बिना उस कैमरे के जिसने उसे पास्ट में कई मुसीबतों से बचाया है और यहां अचानक से स्क्रीन ब्लैक हो जाती है और सिर्फ पुलिस का सायरन सुनाई दे रहा था जो यह इंडिकेट करता है कि नीना को फिर से उसी ओफिसर से डील करनी होगी और इस बार उसके पास कोई रिवाइन ओप्शन भी नहीं होगा और इसी के साथ यह बहतरीन मुवी यहीं एंड हो जाती है तो गाइस आपको यह मुवी कैसी लगी प्लीज राइट डाउन इन दी कमेंट सेक्शन तो हम मिलते हैं आगली वीडियो में तब तक के लिए जास्ट वेट एंड टेक कियर